नमस्कार दोस्तों, India की बात में आपका स्वागत है। आज इस चर्चा में हमारे साथ जुड़ रहे हैं मुकुल सरल और अदिति, आप दोनों का स्वागत है। और जिन तीन अहम मुद्दों पर हम जा रहे हैं करने चर्चा, वे तीनों सुलगते हुए सवाल हैं भारतीय लोकतंत्र के। पहला, महाराष्ट्र और झारखंड में जो चुनावी घमासान मचा है, उससे क्या दिखाई दे रहा है, किस दिशा में जा रहा है यह चुनावी समर। और दूसरा मुद्दा है बहराइच से लेकर लॉरेंस बिश्नोई, इन दोनों के बीच जो नफरत का कनेक्शन है और इस नफरत के कनेक्शन का जो इंडियन politics के साथ गहरा ताल्लुक है, उसे हम कैसे देखें, क्योंकि ये दोनों ही बहुत जरूरी सवाल पेश कर रहे हैं कि जिस तरह से सियासत हो रही है एक डॉन को हीरो बनाने में और बहराइच में दंगा फैलाने वालों को हीरो बनाने में, उनका क्या कनेक्शन है। तीसरा सवाल बहुत जरूरी है कि जनसंख्या, आबादी, आबादी बढ़ाने की जिस तरह की बात हो रही है दक्षिण भारत से, क्योंकि अभी तक हिंदुओं को समझाया जा रहा था, हिंदू औरतों को समझाया जा रहा था कि उन्हें ज्यादा बच्चे पैदा करने हैं और ज्यादा बच्चे पैदा करने में ज्यादा लड़के पैदा करने की अपील तमाम उग्र हिंदुत्ववादी संगठन कर रहे थे। लेकिन अब दक्षिण के पांच राज्य, उसमें से खास तौर से आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के मुख्यमंत्रियों ने अपने अपने राज्यों में अपील की है कि वे ज्यादा बच्चे पैदा करें। इसके पीछे की politics क्या है, इस पर हम चर्चा करेंगे। सबसे पहले महाराष्ट्र, महाराष्ट्र में जो 288 सीटों पर विधानसभा चुनाव होने हैं, 20 नवंबर को वोट पड़ना है, वहां पर क्या गुल खिल रहा है। और साथ ही साथ झारखंड में, झारखंड की 81 सीट्स पर 13 और 20 नवंबर को होना है मतदान। यहां पर जिस तरह का चुनावी समर मचा हुआ है, जिस तरह से पक्ष और विपक्ष, एक तरफ इंडिया एनडीए अलायंस है, दूसरी तरफ इंडिया अलायंस है, इन दोनों के बीच कौन से मुद्दे हैं जो निर्णायक होंगे और किस तरह से इन चुनावों से देश की राजनीति पर असर पड़ेगा, इस पर अदिति बताएंगे अपना पंच।
भाषा, मेरा पंच ये है कि लोकसभा के नतीजों के चलते महाराष्ट्र विकास अघाड़ी जो है, महाविकास अघाड़ी, वो एक सशक्त नजर आ रही है, लेकिन हरियाणा के नतीजों के चलते उन्हें बहुत ही सतर्क रहने की जरूरत है।
मुकुल, क्या है इस पे आपका पंच?
हाँ, मेरा भी मानना है कि वैसे महाराष्ट्र हरियाणा नहीं है, लेकिन अगर जिस तरह महाविकास अघाड़ी में अगर उन्होंने अपना तालमेल सही नहीं बैठाया तो बाजी हाथ से निकल भी सकती है। भाषा, इस पर क्या है आपका पंच?
एक बात बहुत साफ दिखाई दे रही है कि महाराष्ट्र हो या झारखंड, दोनों ही जगह नफरत का बोलबाला है और भारतीय जनता पार्टी गठबंधन को सिर्फ और सिर्फ नफरत पर सपोर्ट है। उसे लग रहा है उसकी नैया इसी से पार होगी। महाराष्ट्र में योगी के पोस्टर हैं और झारखंड में घुसपैठिए, घुसपैठिए और घुसपैठिए पर दांव खेला जा रहा है। एक बात जो मुकुल बहुत हैरान कर रही है कि जिस तरह से महाराष्ट्र में, क्योंकि महाराष्ट्र इसलिए बहुत अहम है क्योंकि यहाँ पर सत्ता हासिल करने के लिए पिछले चुनाव से लेकर अभी तक भारतीय जनता पार्टी ने जितने दांव चले तकरीबन सब सफल रहे। एकनाथ शिंदे जी की सरकार है, उसे तोड़ लिया, उद्धव ठाकरे इधर आ गए। आज की तारीख में जो चुनावी समर है उसमें महाविकास अघाड़ी कई बार खुश ज्यादा नजर आ रही है।
नहीं तो वो खुश तो जैसे अदिति ने भी कहा अपने पंच में कि भाई लोकसभा चुनाव के जो नतीजे थे और महाराष्ट्र की जैसी स्थिति है, क्योंकि मैंने कहा कि हरियाणा नहीं है लेकिन हरियाणा से सतर्क रहने की बहुत ज़रूरत है। तो अभी उनमें तालमेल की कुछ कमी नज़र आ रही है। पिचासी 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 तीनों ने जो कांग्रेस और शिवसेना उद्धव ठाकरे और शरद पवार की एनसीपी ने सीटें बांट ली हैं। कुछ सीटों पर और बातचीत चल रही है, लेकिन हाँ अगर जरा सा भी इधर उधर हुआ और इनमें कुछ फ्रैक्शन रह गए, उसका फायदा निश्चित तौर पर बीजेपी उठाएगी। बीजेपी जिस तरह अपनी समस्याओं को हल कर रही है, अपने बागियों को शांत कर रही है, अपने टिकट रिपीट कर रही है, तो उससे यह है कि बहुत आसान ना समझा जाए।
जी अदिति, एक चीज और दिखाई दे रही है कि सबसे पहले जो पोस्टर लगते हैं वो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के लगते हैं। वहाँ से जो वीडियोस चलाए जाते हैं, कई दोस्त हैं जो बता रहे थे कि व्हाट्सएप पे सबसे ज्यादा अगर वीडियो चल रहा है तो बटेंगे तो कटेंगे वाला वीडियो चल रहा है योगी आदित्यनाथ का। तो फिलहाल पहले राउंड में जो चुनाव प्रचार है वो योगी और योगी का जो नफरती कैंपेन है उस पे है। तो क्या इससे नैया पार हो जाएगी?
अरे मेरे हिसाब से भाषा कोशिश तो पूरी रहेगी और जैसे हमने पहले भी चर्चा की थी, मोहन भागवत ने तो एजेंडा सेट ही कर दिया है कि हिंदुओं को जो है वो एक रहना पड़ेगा, कमज़ोर कैसे लड़ सकता है। तो योगी आदित्यनाथ जो है वो अभी मेरे ख्याल जो है हिंदू हृदय सम्राट की तरफ़ से वो <laughs> खेलेंगे तो सही वहाँ पे, लेकिन महाराष्ट्र में उतना जानकारों का कहना है कि उतना नहीं चल सकता है क्योंकि महाराष्ट्र में बहुत सी समस्याएँ हैं, वहाँ पे अनएम्प्लॉयमेंट की समस्याएँ हैं, वहाँ की इंडस्ट्रीज़ गुजरात जा चुकी हैं, वहाँ पे किसानों की लंबी समस्याएँ चल चुकी है, आदिवासी आंदोलन चल चुका है और वहाँ पे महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा जो है कि जो एक बिट्रेयल जिसे देखा जाता है, धोखा हुआ है उद्धव ठाकरे के साथ, वो एक बहुत बड़ा एक सेंटिमेंट है। तो मुझे लगता है कि कुछ हद तक तो काम करेगा, लेकिन उम्मीद यही है कि उतना ना करे।
लेकिन एक चीज जो मुकुल बहुत साफ दिखाई दे रही है, जो आज सब जगह चर्चा में भी है कि पवार बनाम पवार, पावर किसकी? तो ये बहुत दिलचस्प है कि सत्रह सीटों पे सीधे सीधे मुकाबला दोनों एनसीपी का है।
हाँ।
यानी एक तरफ अजीत पवार और एक तरफ शरद पवार। तो शरद पवार का जो कद है और जिस तरह से जो समीकरण भी है पचासी पचासी, उसमें दस सीटें उन्होंने थोड़ी ज़्यादा हासिल कर भी ली हैं अपने महाविकास अघाड़ी में। ये जो पवार वर्सेस पवार है, ये क्या आपको लगता है कि जो बूढ़ा शेर जिसे कहा जाता है उसके फेवर में जाएगा?
नहीं तो देखिए वही है कि वहाँ सेक्टर भी बटे हुए हैं। एक उद्धव ठाकरे का एरिया है, यानी शिवसेना का जहाँ पूरा एक गढ़ है, एक एनसीपी का एरिया है जो शरद पवार की अपनी एक राजनीति है, पूरी बारामती से शुरू होती है वो। ऐसी कांग्रेस का सभी जगह थोड़ा थोड़ा है, पर इन दो का अपना अपना एक पॉकेट है खासतौर से। और पवार बनाम पवार, अजीत पवार की हालत खराब थी लोकसभा चुनाव के बाद, ये तय है। हालाँकि ये हुआ कि हरियाणा चुनाव के बाद उन्हें थोड़ी सी, वरना ये तो पहले तो कयास भी लगा रहे थे पता नहीं चुनाव तक वो रहेंगे इनके साथ या नहीं। अब बड़ा मजेदार आया है वो घड़ी चुनाव पर, जिस पर आ, मैं इस पर भी बोल लूँ कि जैसे कोर्ट ने कहा है कि भाई घड़ी आप ले लीजिए, अभी हम फैसला नहीं कर रहे, लेकिन एक डिस्क्लेमर लिख दीजिए। मुझे ये समझ में नहीं आता, कोर्ट को ये नहीं पता है कि कोई जनता को घड़ी खरीदनी नहीं है कि वो डिस्क्लेमर देखेगा, उसे वोट देना है।
अरे मुकुल, डिस्क्लेमर खरीदने के समय भी वो इतना छोटा होता है ना कि वो भी
नहीं नहीं, डिस्क्लेमर अगर मैं देख
टाइम कहाँ
नहीं दिखाई देता है।
लूं कि ये घड़ी अभी घड़ी अभी विवादित है तो मैं उससे उससे होगा क्या?
होता है, टाइम कहाँ होता है?
जिसे घड़ी को वोट देना है या अजीत पवार को वोट देना है, वो तो घड़ी देख के देगा, उससे थोड़ी कि मुझे घड़ी देख के घर लानी है तो मैं देख लूं कि विवादित है, कल मुझसे छीन ना ली जाए, वो मसला नहीं है। तो ये जो है पवार, ये तो है शरद पवार का भी, पर यह है कि अजीत पवार का बहुत ज़्यादा दांव नहीं है, पर शरद पवार का पूरा अस्तित्व, पूरी politics भी इसी चुनाव पर है, ये भी ध्यान रखने वाली बात है। और इसलिए वो बहुत ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं, बहुत ज़्यादा मेहनत भी कर रहे हैं। लेकिन अगर पासा पलट गया और फिर अगले पाँच साल का वो हुआ तो फिर शरद पवार की राजनीति को भी बहुत बड़ा डेंट लगेगा।
तो तकरीबन तकरीबन एक बात तय मानी जाएगी कि शरद पवार का दौर महाराष्ट्र से खत्म हो जाएगा। और यूँ कहिए कि रीजनल पार्टीज का भी, जो भाजपा का एक सपना भी है कि महाराष्ट्र से जो क्षेत्रीय दल हैं उनकी जो बार्गेनिंग पावर है उसे खत्म कर दिया जाए। इन्होंने बहुत अहम चीज का जिक्र किया, घड़ी, और हमने देखा कि जो कोर्ट्स हैं, खासतौर से सुप्रीम कोर्ट, अभी तक इस बात पर भी फैसला नहीं कर पाए हैं, जो पिटीशन गई हुई है तब से, कि जो जिस तरह से सरकार गिराई गई थी पिछली सरकार, उसको पर जो स्पीकर का रोल था वो ठीक नहीं था, जबकि अगस्त में ही पंद्रह बार उस मुद्दे पर सुनवाई होने के लिए शेड्यूल थी, लेकिन कोर्ट ने नहीं सुना। खैर ये बात अलग छोड़िए, लेकिन जो सबसे बुनियादी चीज है अदिति, कि इस बार बहुत बड़े पैमाने पर एकनाथ शिंदे ने महिला वोटरों पर दांव खेला है। आ, बहुत बड़े पैमाने पर पैसा बांटा गया है, जो लड़की बहन योजना है, आ, जिसके जरिए चुनाव आयोग इंतजार करता रहा कि सारा खजाना वो लुटा दें उसके बाद अनाउंस हो। तो क्या महिला वोटर्स पे जिस तरह से पैसा गया है वह भी एक गेम चेंजर हो सकता है क्या?
मुझे लगता है कुछ हद तक ज़रूर फ़र्क पड़ेगा, जैसे मध्य प्रदेश में भी पड़ा है, लेकिन लोगों को वहाँ पे मुद्दे और भी इतने ज़्यादा हैं और लोगों को भी ये नज़र आएगा कि पिछले देखिए इलेक्शन इलेक्शन कमीशन ने डेट टाली, एक पैंसठ बार कैबिन कैबिनेट मीटिंग हुई है और एक के बाद एक के बाद डिसीज़न है। तो लोग भी महाराष्ट्र की जनता इतनी बेवकूफ़ नहीं है, वो भी समझेगी कि ये सब एक चुनावी पैंतरा है और मतलब कुछ हद तक फ़र्क पड़ेगा मेरे हिसाब से,
जी।
और पर महाराष्ट्र में थोड़ा सा अस्मिता का भी संघर्ष, अस्मिता के भी आंदोलन रहे हैं, तो वो भी फ़र्क डालेंगे।
ज़्यादा नहीं। अस, हाँ। बिल्कुल।
बिल्कुल वो हरियाणा या यूपी जैसा मसला नहीं समझा जाए, महाराष्ट्र की राजनीति काफ़ी अलग है, क्योंकि वहीं से बाबा साहब अंबेडकर भी आते हैं और वहीं से शिवाजी भी आते हैं, तो नागपुर भी है, तो
और वहीं से नागपुर भी है, ध्यान रखिए, हाँ, आरएसएस का मुख्यालय है।
और वहीं से आपने इतनी इंडस्ट्रीज़ को गुजरात शिफ्ट कर दिया है, जबकि इतनी बेरोजगारी है।
और गुजरात शिफ्ट किया है, तमाम सारी चीज़ें हैं, तो वहाँ बिल्कुल एकदम ऐसा ये नहीं, पर हाँ पैसे का बहुत बड़ा असर पड़ता है चुनाव में, चाहे वो लाभार्थी वर्ग है, चाहे वो राशन है, चाहे वो डायरेक्ट कैश देना है, इन सब का बहुत बड़ा फ़र्क पड़ता है और ये हमने पिछले चुनाव में लगातार देखा है।
हम्म। हम्म। तो चलिए इसी से जुड़ा हुआ दूसरा मसला है, क्योंकि यहाँ पर मैं अंत में जरूर ये कहना चाहूँगी, महाराष्ट्र और झारखंड, झारखंड पे हमने बहुत कम चर्चा की।
जी।
झारखंड में एक चीज जो मैं आप लोगों से जानना चाहूँगी कि किस तरह से झारखंड में, क्योंकि झारखंड भी अस्मिता का सवाल है, आदिवासियों का सवाल है, लेकिन जो सारा का सारा नरेशन, अवधारणा बनाई जा रही है, वह यह बनाने में भारतीय जनता पार्टी ने अपनी पूरी मशीनरी लगा रखी है कि यहाँ पर घुसपैठिए आ गए हैं। चंपई सोरेन जिस तरह से भरते हैं, फिर उसके बाद हेमंत विश्व शर्मा, वो तो ये भी कह देते हैं कि हुसैनाबाद नाम का नया जिला होगा जहाँ पे सारे घुसपैठियों और मुसलमानों को डाल दिया जाएगा। तो सरेआम नफरत चल रही है झारखंड में। क्या ये नफरत कितना गुल खिलाएगी मुकुल?
नहीं, नफरत तो देखिए गोल खिला रही है बहुत ज़्यादा इस देश में, सौ साल से खिला रही है और 2014 से तो इतना खिला रही है कि वो पूरा गुलदस्ता ऐसा पूरा बाग लहलाने लगा है कि अब बहुत मुश्किल हो गया है वो।
गुला
वहाँ पर मैंने कहा कि वहाँ भी जैसे आपने कहा कि अस्मिता के भी सवाल हैं, घुसपैठिया का सवाल तो वो रखते हैं, पर आदिवासियों के बीच भी वहाँ भी इसलिए वो ये कार्ड खेल हैं कि वो आदिवासी क्योंकि खुद को अपने को हिंदू धर्म से अलग एक मान के चलते, तो वो हिंदू एक हो और हिंदू आदिवासी, ईसाई आदिवासी, वहाँ सरना कोड का एक बड़ा मसला है, पत्थलगड़ी का मसला है, तो तमाम सारी चीजें हैं। अब ये देखना होगा कि ये क्योंकि वहाँ भाई सोरेन की सरकार है, विपक्ष की सरकार है, वहाँ बीजेपी विपक्ष में है, तो उसे किसी ना किसी तरह इस तरह नफरत और ये इस तरह से करना जरूरी है।
आ, मुकुल कह रहे हैं अस्मिता का सवाल है, आदिवासी का सवाल है, चंपई सोरेन भी आदिवासी हैं और इस समय भारतीय जनता पार्टी ने जितने चेहरे आगे रखे हैं उनमें आदिवासी ज्यादा हैं और वो लगातार कह रहे हैं कि भाई हमारा जो संथाल है वो संकट में पड़ गया है क्योंकि घुसपैठिए ओवर रूल कर रहे हैं।
हम्म हम्म।
तो ये भी बड़ी हैरानी की बात है कि आदिवासियों को भी उसी ट्रैप में, उसी परिभाषा के तहत डाला जा रहा है।
बिल्कुल, बांटने वाली राजनीति वहाँ भी चल रही है और अभी एक नया उन्होंने शुरू कर दिया है कि परिवारवाद है, बहुओं को टिकट दी जा रही है और ये सब किया जा रहा है। लेकिन ये बात भी सही है कि भारतीय जनता पार्टी की एनडीए के अंदर भी कुछ सब कुछ सब कुछ ठीक नहीं है। अभी अभी खबर मतलब चल रही है कि नीतीश कुमार ने 28 को कोई मीटिंग मिलाई कि जदयू को कम टिकट दिए हैं और आपने चिराग पासवान को दे दिए हैं। तो एक इंटरेस्टिंग होगा, देखा जाएगा कि क्या होगा और ये बांट की राजनीति वो करेंगे आदिवासियों के बीच में।
और एक घुसपैठिए पर मैं ये कह दूँ कि घुसपैठिए का अगर सवाल है भी तो उसका जवाबदेह कौन है? उसका जवाब तो केंद्र सरकार है, गृह मंत्रालय है। भाई ये तो इंटरनेशनल मसला है ना कि घुसपैठिए क्या यहीं से मतलब घुसपैठिए कहाँ, कहीं बाहर से आए तो बॉर्डर पे कौन है, किसकी सेना है, किसकी बीएसएफ है, कौन जवाबदेह है? तो ये अमित शाह को बताना चाहिए, ना कि भाषण में बोलना चाहिए घुसपैठिए आ गए, वो बताए कि मैं घुसपैठिए आ गए, मैं इस्तीफा दे रहा हूँ।
आप ये ना बोलने कि भारतीय जनता पार्टी की इंचार्ज वहाँ हिमंत बिस्वा सरमा है जो घुसपैठियों का लेके आसाम में कितना कुछ
नहीं।
नहीं, जवाब उन्हें ही
नहीं नहीं।
खेल चुके हैं।
देना है।
तो ये पूरी राजनीति है, पूरी राजनीति।
हाँ नहीं, बात तो हाँ ये बात तो सही है कि जवाब किसको देना है, लेकिन राजनीति तो पोलराइज हो जाती है, क्योंकि कोई ये पूछने नहीं जाता कि सीमा पर कौन सा बल है। हाँ। क्या हेमंत सोरेन की जो पुलिस है वो दूसरे राज्य, क्योंकि झारखंड की सीमा तो किसी इंटरनेशनल बॉर्डर से मिलती भी नहीं है,
जी।
मिलती भी नहीं है।
हाँ।
तो नफरत तो बहुत क्लियर है। अब इसी से जुड़ा हुआ जो दूसरा सवाल है, क्योंकि नफरत वहां पर भी है और नफरत बहराइच और लॉरेंस बिश्नोई के जो गैंग है उसके इर्द गिर्द भी बहुत तेजी से बढ़ाते हुए उसको सत्ता का संरक्षण जिस तरह से फैलाया गया है, वह एक नया एलिमेंट है इंडियन politics में। लॉरेंस बिश्नोई लंबे समय से जेल में है, गुजरात के जेल में है और जेल में इस प्रोविजन के साथ है कि उसे अभी फिलहाल किसी भी और राज्य में पूछताछ तक के लिए ले नहीं जाया जा सकता। आप देखिए कि कनाडा से लेके हर जगह उस पर चर्चा होती है, लेकिन लॉरेंस बिश्नोई उसे एक हीरो बनाने का कैंपेन होता है, वह भी तब जब वह ओन करता है महाराष्ट्र में बाबा सिद्दीकी की जो हत्या होती है उसे, और महाराष्ट्र की politics में बड़ा दांव खेला जाता है। वहीं बहराइच, बहराइच में जिस तरह की आग लगाई जाती है, जिस तरह से सांप्रदायिक हिंसा होती है और उसके बाद सबसे बड़ा विस्फोट होता है, भारतीय जनता पार्टी के विधायक महसी से जो विधायक हैं वो कहते हैं कि यह दंगा भारतीय जनता पार्टी ने लड़वाया है, उसी की वजह से दंगा हुआ है। इस पे क्या है पंच, बताएंगी अदिति।
भाषा जैसे आपने कहा, ये बिल्कुल साफ है कि प्रशासन और शासन दोनों की मिलीभगत नजर आ रही है बहराइच में, और बहुत ही दुखद है कि इसमें जानें चली गई हैं। और जहां तक बिश्नोई का सवाल है, मुझे लगता है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भाजपा की सरकार जो है फंसती नजर आ रही है।
मुकुल, क्या है इस पे आपका पंच?
तो बहराइच हिंसा हो या लॉरेंस बिश्नोई, दोनों हिंसा और नफरत की राजनीति की उपज हैं और दोनों का उपयोग इस समय चुनाव के लिए किया जा रहा है, क्योंकि यूपी में भी उपचुनाव हैं। तो मेरा सवाल यह है कि पर इन्हें शय कौन दे रहा है, बढ़ावा कौन दे रहा है, इसका जवाब सरकार को देना चाहिए। भाषा, इस पर क्या है आपका पंच?
मेरा साफ मानना है मुकुल कि जिस तरह से एक किलर को, एक हत्यारे को, एक हत्यारों का गैंग चलाने वाले लॉरेंस बिश्नोई को हिंदुओं का लीडर के तौर पर पेश किया जा रहा है, जिस तरह से बहराइच में दंगा फैलाने वालों को लीडर और हीरो के तौर पे पेश किया जा रहा है, यह बता रहा है कि भारतीय जनता पार्टी के पास सिर्फ और सिर्फ आखिरी औजार इस तरह की नफरत है और इसमें गैंग वॉर का इस्तेमाल करना एक खतरनाक संकेत है। अदिति, जो दिखाई दे रहा है खासतौर से लॉरेंस बिश्नोई के नाम पर, जिस तरह से महाराष्ट्र में जो चुनावी प्रक्रिया शुरू होने होने को थी, जिस समय बाबा सिद्दीकी जो तीन बार के विधायक रहे हैं, बड़े कद्दावर कांग्रेस के नेता रहे हैं, उसके बाद वे गए अजीत पवार समूह के साथ, उनकी हत्या होती है और उनकी हत्या में क्लेम होता है कि यह बिश्नोई ने कराई है क्योंकि वह सलमान खान के बहुत करीबी है। और सलमान खान ने जब काले हिरन को मारा था तब बिश्नोई की उम्र पांच साल भी नहीं रही होगी।
पाँच साल थी।
तो ये जो एक सीन है ये बड़ा डराने वाला है और महाराष्ट्र की politics में लोग बता रहे हैं कि इसका असर पड़ा है काफी।
हाँ बिल्कुल भाषा, इसका पूरा मकसद ही डर की एक राजनीति करना, डर फैलाना है। मतलब खबरें तो ये आ रही हैं कि एक्सटॉर्शन का डर है, इंडस्ट्रियलिस्ट को कभी कोई फोन कर जाता है तो एक पैसा, चुनाव में पैसा की आपको मालूम है कि क्या रोल है, एक डर का माहौल बनाने का तो इसमें पूरा पूरा जो मुझे लगता है, है बिश्नोई, लॉरेंस बिश्नोई। और दूसरा आपने खबर पढ़ी होगी छोटा राजन को भी अब बेल मिल गई है, तो ये पूरी तरफ से कोशिश की जा रही है।
जी हम्म। और जबरदस्त टाइमिंग है।
हाँ, चुनाव, ये सब सिर्फ चुनावी आ, मुझे लग रहा है कि ये सब पेंट है।
मुकुल, उत्तर प्रदेश में 10 विधानसभाओं पे उपचुनाव, जिसमें एक में तो मिल्कीपुर में नहीं हो रहा है, बहराइच का कितना असर आपको दिखाई देता है? क्यों कराया गया? अगर भाजपा का विधायक ही कह रहे हैं कि ये बीजेपी का प्लान था, सारे लोगों का नामजद एफआईआर कराते हैं।
सॉरी। नहीं, बीजेपी के विधायक की जहाँ तक बात है, अभी बहुत उनका मैं ये नहीं कहूँगा, उनका बड़ा अभी संदिग्ध ही मामला है, क्योंकि वो कभी इधर और कभी उधर। उनका जो आरोप है वो जहाँ तक मैंने पढ़ा और समझा कि वो अपने ऊपर और अपने बेटे के ऊपर हमले को लेकर था, वरना उन्होंने भी जुलूस निकाला और तमाम तरह के उनके ऊपर भी आरोप हैं कि वो किस तरह से उन्होंने लोगों को वहाँ काफ़ी जमा किया। तो ऐसा नहीं है कि वहाँ और वो कोई ऐसी उसे दबा भी दिया गया मामले को लगभग। बहराइच हो या लॉरेंस बिश्नोई हो, दोनों के दोनों हिंसा और नफरत की राजनीति की उपज है। लॉरेंस बिश्नोई ये हमेशा जो इस जो सांप्रदायिक राजनीति होती है वो हमेशा हत्यारों को हीरो बनाती है। नाथूराम गोडसे कौन था?
हम्म।
हत्यारा था, आतंकी था, आजाद भारत का पहला आतंकी। उसे अब तक अब एक हीरो की तरह बीच बीच में पेश करने की कोशिश की जाती है, तमाम तरह की चीजें की जाती हैं। ऐसी लॉरेंस बिश्नोई हो, और दोनों का उपयोग, ये मोहरे हैं वैसे, आप ये समझिए, जिन जब ये लगेगा कि ये इनका आ, काम खत्म हो गया या इनका प्रयोग खत्म हो गया, इस्तेमाल खत्म हो गया, इन्हें बिल्कुल चुप करा दिया जाएगा।
हम्म।
ये सिर्फ़ बढ़ावा जो है, बहराइच हिंसा का असर नौ सीटों पर ज़रूर पड़ेगा, क्योंकि वो उसके साथ साथ केवल बहराइच में हिंसा नहीं हो रही। योगी जी जो पोस्टर बॉय हैं हर जगह, दूसरी जगह भी, वो कह रहे हैं कि हिंदू
हम्म।
बटेंगे तो कटेंगे। तो ये नरेशन अब एक नया नारा, और मुझे लगता है कि मोदी जी के अब उसके सबका विश्वास और सबका उसका विरोध इस तरह से किया जा रहा है कि भाई ये छोड़ दिया जाए और केवल हिंदुओं का ही विकास हो। तो इस हिंसा का बहुत असर पड़ेगा, क्योंकि ये जहन में रहता है और लोग चाहते ना चाहते कई बार कहते हैं कि अरे भाई खतरा बहुत है, नुकसान हो सकता है, तो वोट चला जाता है कि भाई हम चाहते, हाँ, भय के माहौल, भय से, भय का दोहन करना यही है।
हाँ हाँ भय भय का माहौल तो एकदम हो गया, भय का माहौल तो हो ही गया।
तो ये एक बहुत दिलचस्प सीन दिखाई दे रहा है अदिति की बहराइच हो या फिर बिश्नोई, दोनों का इस्तेमाल मुसलमानों के खिलाफ और ज़्यादा ध्रुवीकरण करना कि वे दरअसल किस तरह से देश के लिए खतरा हैं और उन पर जो हमला करते हैं उसको हीरो, जिस तरह से बहराइच हिंसा में जो नौजवान मारा गया गोपाल मिश्रा, जो दूसरे के घर पे चढ़कर उसकी बाउंड्री तोड़ते हुए उसका वीडियो भी आया कि वो हरे रंग का झंडा उतार के भगवा लहरा रहा है। तो ये सारी चीजों के बावजूद एक दिखाई देता है कि जस्टिफिकेशन है। जैसे बाबा सिद्दीकी की हत्या पर जस्टिफिकेशन है, जब एक शूटर पकड़ा जाता है तब वो बकायदा बात करता है मीडिया वालों से और कहता है बाबा सिद्दीकी कौन सा अच्छा आदमी था, उस पर तो मकोका लगा था और सारा मीडिया चलाता है उसको।
हम्म।
तो एक चीज ये दिखाई दे रही है कि बहुत ही सुनियोजित ढंग से जो नफरत और हिंसा फैलाने वाले हैं उनके पक्ष में माहौल, पॉलिटिकल माहौल बनाया जा रहा है।
बनाया जा रहा है, बिल्कुल।
नहीं, अरे आप ये भी देखिए, क्योंकि हरियाणा चुनाव से पहले किस तरह राम रहीम बाहर आया, वो भी उस पर भी हत्या और बलात्कार का आरोप है। तो ये हाँ, मतलब इस तरह की राजनीति हो रही है कि ऐसे लोगों का इस्तेमाल किया जा रहा है।
आरोप नहीं, दोष सिद्ध है उस पर,
तो मुझे लगता है कि जनता और मतदाता को सोचना होगा कि ये लोकतंत्र का क्या होगा फिर।
हाँ, जैसे आपने कहा कि मोहरा ही है, जैसे आज एनए एनआईए ने बिश्नोई के भाई पे दस लाख का लगा दिया, मतलब दिखाने के लिए एक हाथी के दांत खाने के और और दिखाने के और हैं।
हाँ हाँ,
वहाँ IT cell उनको बिश्नोई को हिंदू हृदय सम्राट बना रही है नंबर दो।
प्रमोट किया जा रहा है।
वो हर चुनाव से पहले कभी कोई सेना आ जाएगी, कभी कोई गुट आ जाएगा, कोई एक गैंग आ जाएगा, कभी राजन हीरो हो जाएँगे, कभी लॉरेंस।
हम्म।
तो ये एक बड़ी खतरनाक स्थिति है भाई।
तो एक खतरनाक स्थिति यह है कि दोनों जगहों के चुनाव में, दोनों जगह के चुनाव में इनका असर पड़ सकता है।
हाँ, ये राजनीति नहीं है।
पड़ सकता है, बिल्कुल।
उत्तर प्रदेश के उपचुनाव, क्योंकि वह भी जीतने योगी के लिए बहुत जरूरी हैं, तो वो भी सब कुछ करने पर तैयार है। मिल्कीपुर में चुनाव नहीं करा पा रहा है चुनाव आयोग, वह भी हमारे सामने है, क्योंकि उसे डर है कि बीजेपी जीत नहीं पाएगी। और यहाँ पर लॉरेंस बिश्नोई और लॉरेंस बिश्नोई एक हीरो के तौर पर महाराष्ट्र की राजनीति में।
अब हम चलते हैं अपने तीसरे मुद्दे पे। तीसरा मुद्दा बहुत दिलचस्प है और आधे लोगों को समझ आना बहुत मुश्किल है, खास तौर से उत्तर भारत के लोगों को, कि ये क्या हो गया दक्षिण भारत में कि मुख्यमंत्री बोल रहे हैं कि ज्यादा बच्चे पैदा करो, और तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन तो यहाँ तक कह दे रहे हैं कि 16 बच्चे भी पैदा करो तो कोई मुश्किल नहीं है, और अगर हमने ज्यादा बच्चे पैदा नहीं किए तो हमारे हक की बंटमारी हो जाएगी। तो ये उत्तर भारत और दक्षिण भारत के जो पाँच राज्य बिल्कुल अलग-अलग सुर में चल रहे हैं, ये एक politics का जबरदस्त क्लाइमैक्स है। इस पर क्या है पंच, बताएँगे मुकुल।
हाँ, काफी इसमें विस्तार से तो बात हम बाद में करेंगे। मेरा पंच ये है कि इस समय ज्यादा आबादी की बात करना, चाहे वो दक्षिण हो चाहे उत्तर हो, इसकी बजाय अगर उत्तर भारत में आबादी नियंत्रित करने की बात उठाई जाए तो वो ज्यादा बेहतर होगी। भाषा, इस पर क्या है आपका पंच?
देखिए, मेरा मानना यह है कि चाहे जिसके लिए भी आपको लगता है कि आपकी आबादी कम होगी तो आपका हिस्सा कम होगा, लोकसभा और राज्यसभा में सीटें कम होंगी, उसके लिए आप महिलाओं पर यह बोझ नहीं डाल सकते हैं, क्योंकि बच्चे स्टालिन को नहीं पैदा करने हैं, बच्चे चंद्रबाबू नायडू को पैदा नहीं करने हैं, औरतों को पैदा करने हैं। इसलिए औरतों को किसी के लिए भी बच्चा पैदा करने वाली मशीन में तब्दील होना मुझे गवारा नहीं है। अदिति, क्या है इस पे आपका पंच?
भाषा, मेरा पंच ये है कि जहाँ तक मैं आपकी बात से सहमत हूँ, लेकिन मुझे लगता है कि इसे एक परिप्रेक्ष्य में देखना चाहिए स्टालिन के स्टेटमेंट को, क्योंकि उनका उन मुझे लगता है कि उनका ये कहना है कि क्योंकि दक्षिण राज्यों ने जनसंख्या बढ़ाने में अब बहुत एफिशिएंट एक परफॉर्मेंस की है, इस वजह से उनको हर चीज का नुकसान नहीं होना चाहिए, चाहे वो कॉन्स्टिट्यूएंसीज हो डिलिमिटेशन की, चाहे टैक्स रेवेन्यू।
जी, एक चीज जो मुकुल दिखाई दे रही है कि जो दक्षिण के पाँच राज्य हैं, जिन राज्यों की हम बात करें, जिसमें दो के मुख्यमंत्री बोल चुके, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, केरल से भी ये पहले मांग उठती रही है, तेलंगाना है, तो ये जो सारा एक सीन बनता है इन पाँच राज्यों का, उसमें जनसंख्या और उसका जो रिप्रेजेंटेशन है, इसके बीच में जो कनेक्शन है, वो मिसिंग कनेक्शन जिस पे अभी तक हमने चर्चा नहीं की, वह यह है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनकी सरकार डीलिमिटेशन की योजना बड़े पैमाने पर कर रही है, यानी लोकसभा की सीटों को पुनर्निर्धारित किया जाएगा आबादी के मुताबिक। और आज की तारीख में सबसे ज्यादा आबादी चूँकि उत्तर प्रदेश की है, 80 सीटें वहाँ पर हैं। और आप देखिए कि दक्षिण के राज्य, जो आप दोनों के स्टेटमेंट में भी बाहर आया पंच में, उन्होंने बहुत अक्षरशः फॉलो किया कि आबादी कम होनी चाहिए, इसलिए लगातार उनका रिप्रेजेंटेशन कम होता जा रहा है लोकसभा, राज्यसभा और विधानसभाओं के स्ट्रक्चर में भी। तो इसका रिलेशन तो बिल्कुल दूसरे ढंग का है।
हाँ, रिलेशन इसलिए मैंने कहा था कि व्यापक इस पे चर्चा में ही बात आ सकती है। बिल्कुल उसे उत्तर भारत में हिंदू ज़्यादा बच्चे पैदा करो को दक्षिण भारत में ज़्यादा बच्चे पैदा करो को एक तराजू पे नहीं रखा जा सकता। और 2026 26 में तो डिलिमिटेशन के तहत ये, ये सब होना ही था, जो पहले से तय था कि भाई 2026 में पुनर्निर्धारण होगा। पर मैं जो समझता हूँ, जैसे आपने भी कहा कि महिलाओं वाला एक बड़ा सवाल है कि महिलाओं को मशीन ना समझा जाए बच्चा पैदा करने की। दूसरा ये भी है कि दक्षिण को ये भी सोचना चाहिए कि वो अगर उसने आबादी को नियंत्रित किया तो वो आज वो विकास में उत्तर भारत के राज्यों से, कई राज्यों से आगे भी है, तो उसका वहां के बच्चों को फायदा मिल रहा है। मेन सवाल है कि हक कैसे मिले उसे उसका, तो उसके लिए नए नए तरीके खोजे जा सकते हैं कि भाई पहले उत्तर भारत को कहा जाए कि अब आप यहाँ बस कीजिए और अगर आपकी आबादी बढ़ती भी है तो आपकी सीटें नहीं बढ़ेंगी। और वहां के लिए ये दिया जा सकता है सुझाव कि अगर आपकी आबादी कम भी है तो कम आबादी पर भी आपकी सीटें बढ़ाई जा सकती हैं, छोटी लोकसभा हो सकती है, छोटी विधानसभा हो सकती है। तो मुझे लगता है कि आबादी नियंत्रित करना, और एक तो जो उत्तर भारत में सांप्रदायिकता के तहत ही चलता है वो तो बिल्कुल ही वाहियात है, बिल्कुल ही बकवास है, वो बंद होना चाहिए। और वहां के लोगों को ये, पर ये अच्छा है कि उन्होंने ये सवाल उठाया ताकि ये बहस में आए और उत्तर भारत वाले भी सोचे कि भाई ये क्या हो रहा है।
लेकिन ये बड़ा अजीब सा सीन है अदिति, कि जिस तरह से मान लीजिए कर्नाटक है, केरल है, तमिलनाडु है, आंध्र प्रदेश है, तेलंगाना है, ये जो पांच राज्य हैं जिन्होंने सरकारी नीति को सही ढंग से फॉलो किया और वहां पर फर्टिलिटी रेट यानी प्रजनन दर को कंट्रोल कायदे से किया गया, और आज की तारीख में उनका कहना है कि हमें हिस्सा नहीं मिल पा रहा है, लेकिन वो ये डिबेट जनरेट नहीं हो रही है कि हिस्सा मिलने की जो गुंजाइश है या जो कंडीशन है वो आबादी के अलावा क्या कुछ और हो सकता है। क्योंकि यहाँ पर जो सीधा कनेक्ट है वह यह भी है कि लोगों को ये बात का खौफ है, हम पांच राज्यों की बात कर रहे हैं दक्षिण के, वो पहले से डरे हुए हैं कि उत्तर भारत जो है हम पे शासन करता है। अगर हम तमिलनाडु की बात करें तो तमिल भाषा का भी लगता है, अभी स्टालिन ने
भाषा का भी उनको लगता है ना, हिंदी हिंदी।
नहीं, ये बिल्कुल, और इसमें हकीकत है ये।
भी कहा, हाँ स्टालिन ने भी कहा कि भाई आप हर योजना का नाम इतना संस्कृत और हिंदी रखते हैं कि हमारे लिए बहुत मुश्किल होता है। तो यहाँ पर उनको पहले ही लग रहा है कि हम नीचे आ रहे हैं, तो ये भी तो है कि वो एसर्ट करें तो करें कैसे, सुनवाई कैसे होगी उनकी।
हाँ, तो मुझे इसीलिए लग लग रहा था कि ये कॉन्स्ट्रक्ट में, बट मैं मुकुल जी की एक बात पे ये कहना चाहूंगी कि उत्तर भारत में वो कहते हैं कि हिंदुओं मतलब वहां पे, लेकिन फर्क ये है कि स्टालिन ने सबको बोला है। उत्तर भारत में जो सांप्रदायिक लोग होते हैं वो तो हिंदुओं को, हिंदू औरतों को बोलते हैं कि जनसंख्या बढ़ाओ।
हाँ, मैं वही तो कह रहा हूँ कि एक तो ये हम्म बिल्कुल यही मैंने कहा।
स्टालिन ने जनरली बोला है वो इसलिए क्योंकि जैसे भाषा ने बोला कि उन लोगों को लग रहा है कि हम लूज आउट, एक तो सेंसस नहीं हुआ, दूसरा ये राज्य मत खासकर ऑपोजिशन रूल्ड राज्य इसको एक वन नेशन वन इलेक्शन का हिस्सा भी देख रहे हैं, ये जो पूरा है सेंसस नहीं कराना और उसके बाद एक डिलिमिटेशन कमीशन को पहली बात तो डिसाइड करना चाहिए।
एक किसी एक्सपर्ट ने बताया कि 10 साल से डिलिमिटेशन कमीशन हर 10 साल पे करती है, वो उनकी मीटिंग नहीं हुई।
जी।
दूसरा स्टालिन की बात भी सही है कि बिहार जो बीमारू स्टेट है, उनका 1.5 परसेंट पॉपुलेशन ग्रोथ हुआ है, तमिलनाडु की परफॉर्मेंस कहीं ज़्यादा है। बिहार की कितनी सीट्स हैं? 40 है लोकसभा में, लोकसभा की, और इनकी 39 है।
हम्म। हाँ।
तो वो कहते हैं कि यार जनसंख्या के आधार पे क्या करना ठीक है, ये तो मुझे लगता है विशेषज्ञों को इसमें और थोड़ी माथापच्ची करनी पड़ेगी कि क्या जनसंख्या के आधार पे कॉन्स्टिट्यूएंसीज और ये डिलिमिटेशन असेंबली कर सकते हैं, पर लोकसभा जैसे आपने कहा कि किस तरह से किया जाए उसको देखने की बात है कि आधार होता है और सेंसस जब नहीं हुआ तो क्या किया जाए।
हम्म। क्योंकि देखिए यहाँ पर हाँ। मैं अंत में एक खाली चीज जो आप दोनों से जानना चाहती हूँ कि ये बहुत दिलचस्प है, एक तरफ दक्षिण बनाम उत्तर हो रहा है कि उत्तर के राज्यों को राजनीतिक प्रतिनिधित्व भी ज्यादा मिल रहा है और दक्षिण के राज्य क्योंकि दूसरे ढंग की सोच विचार के भी हैं तो वहां पर उनको पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन कम मिल रहा है, चाहे वो मंत्रिमंडल में हो या बाकी जगहों पे हो। तो क्या इसका कनेक्शन इस बात से भी है, ये जो चिंता दक्षिण के राज्यों में लंबे समय से सामने भी आ रही है और इसमें हवा तब मिली जब ये हुआ कि अब तो डिलिमिटेशन हम 2024 के अंत में खड़े हैं, यानी डेढ़ साल में, डेढ़ साल में तो इतने बच्चे वैसे भी नहीं पैदा हो सकते कि आपका डिलिमिटेशन कंट्रोल हो जाएगा।
हम्म। हाँ, हाँ, बिल्कुल।
लेकिन इसने एक बुनियादी सवाल ये जरूर उठाया है कि ये जो भेदभाव है ये और बढ़ेगा। इस बात की आशंका तमाम लोग पहले से कह रहे हैं कि दक्षिण लूजर हो रहा है क्योंकि वो दूसरे ढंग से चीजों को देख रहा है।
नहीं, ये तो सही है बिल्कुल। देखिए, ये नारा वैसे ही उठता है जिसकी जितनी संख्या भारी उतनी उसकी हिस्सेदारी। और मोदी जी ने जो नई संसद बनवाई वो भी इसी बात को ध्यान में रखते बनवाई कि वहाँ वहाँ करीब इतनी बड़ी सीट हैं, अभी तो पाँच सौ बयालीस हैं, वो आठ सौ से ज़्यादा हज़ार तक लोग उसमें बैठ जाएं।
आठ सौ फोर्टी थ्री।
और देखिए, अगर मैं कह रहा हूँ कि ये दक्षिण की सवाल सवाल नहीं है, पूर्वोत्तर का भी सवाल है। जो उत्तर भारत है, मणिपुर की आज सुनवाई क्यों नहीं हो रही, मुझे बताइए आप।
हम्म।
अगर उस पर भी पचास या दस या चालीस लोकसभा सीटें होती तो आज उसे इस तरह इग्नोर देश, प्रधानमंत्री और मीडिया कर सकता था? नहीं कर सकता था। तो इन लोगों की सुनवाई नहीं हो रही, इन लोगों को हक नहीं मिल रहा, जीएसटी भी जो मिलनी चाहिए वो भी नहीं देते हैं, तमाम तरह की बातें होती हैं। तो बताइए, वो ये एक विरोध का स्वर आया है जो मैं स्टालिन की बात से सहमत हूँ। उन्होंने हालांकि बहुत सीरियसली नहीं कहा था,
बहुत मजाक
नहीं, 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 वो
बहुत हाँ
मजाक ही किया था उन्होंने।
हाँ, हाँ।
एक लाइटर नोट था उनका।
हम्म।
तो पर ये इस बहस को ले आना और इस पर एक सवाल उठाना, ये बड़ा मुझे लगता है कि ठीक है, इस पर बात हो और इसके रास्ते निकलें कि भाई आपकी केवल यही नहीं कि आपकी आबादी बढ़ गई तो आपके राज्यों के तो शासन आप करते ही रहेंगे, ये वाली सारी बात है।
लेकिन अदिति अदिति देखिए कि इससे जो उत्तर भारत के हिंदुत्ववादी संगठन है वो बहुत ही बल्ले बल्ले फील कर रहे हैं। वो कह रहे हैं देखो हमने सबसे पहले कहा था, अब जो सनातन का विरोध कर रहे थे वे भी हमारे पीछे पीछे आ रहे हैं। तो जो ये खेल हो रहा है, इस खेल में ये दांव जो है, और क्योंकि दक्षिण भारत में भी हमें नहीं भूलना चाहिए कि आंध्र प्रदेश से बात उठी है, आंध्र प्रदेश में एनडीए की सरकार है, चंद्रबाबू नायडू एक बड़ी बैसाखी है मोदी जी के लिए, और तेलंगाना में भी बीआरएस के साथ वो जा चुके हैं, अभी कांग्रेस की सरकार है वहां पर।
हाँ। जी। जी जी।
तमिलनाडु में वो कोशिश कर ही रहे हैं बीजेपी अपनी बढ़त करने के लिए, तो इसमें सारा विवाद जाएगा कहाँ?
अब मुझे तो समझ नहीं आ रहा है, मुझे लगता है चंद्रबाबू नायडू वगैरह भी मतलब उनकी बैसा, बैसाखी थोड़ी सी एनडीए की हिल रही है क्योंकि उनको अपना हिस्सा चाहिए, उन्होंने सपोर्ट ऐसे खाली तो दिया नहीं है, तो इसीलिए वो भी कर रहे हैं। लेकिन ओवरऑल ये मुझे लगता है ये जो पूरा मुद्दा स्टालिन ने उठाया है, मैं मुकुल जी से सहमत हूँ कि जनसंख्या कम करने के लिए पूरे भारत में इंसेंटिवाइजेशन होना चाहिए, लेकिन पॉपुलेशन बेस्ड कुछ चीजें डिसीजंस कहाँ तक ठीक है कहाँ तक नहीं है, इसमें फिर ये हो जाता है कि यार अगर मैंने सही किया है तो मुझे अगर उसका नुकसान भर रहा है, ये नहीं होना चाहिए।
और
आप उत्तर भारत में जनसंख्या कम कराइए।
और इसलिए भाषा इस मुद्दे पर मुझे लगता है कि बात करनी बहुत ज़रूरी है। बार बार ऐसा लगता है कि अरे विषय वैसी है, क्योंकि इस कंफ्यूजन का जो आपने बताया हिंदुत्ववादियों का और दक्षिण के राज्यों का, इसका बहुत फ़ायदा उठाएँगे ये लोग।
जी। हाँ बिल्कुल उठाएंगे।
और ये कंफ्यूजन क्योंकि ये इस तरह से बात पहुंचती नहीं, उन्हें लगता है कि हाँ हमें जनसंख्या बढ़ानी चाहिए और उसका बोझ फिर किस पर पड़ेगा?
हम्म।
महिलाओं पर। आप पे और देश की क्या स्थिति है वो आप संसाधनों की देख ही रहे हैं।
जी, तो इसके साथ ही हम आज का प्रोग्राम समाप्त करते हैं और इस चिंता के साथ समाप्त करते हैं कि चाहे जनसंख्या हो या नफरत हो या फिर नफरत और गैंग वॉर का चुनाव में इस्तेमाल, ये सारे सवाल ऐसे हैं जिसका फैसला अंततः भारतीय मतदाताओं को करना है और भारत के नागरिकों को इस पर सचेत होकर हस्तक्षेप करने की जरूरत है। शुक्रिया।